महापुर्षों प्यार से कहिए धन्नकर जी पढ़ता है उसे अच्छे और बुरे की पहचान ही नहीं रहती इसलिए बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि सदा नेक और सदाचारी लोगों की संगती करो परदीप एक अच्छा लड़का था वो पाचवी कच्छा में पढ़ता था बड़ों का आदर सतकार करना छोटों से प्रेम पूर्बग व्यवहार करना उसका सुभाव था स्कूल से आते ही वह खाना आधि खाकर पहले स्कूल से मिला ग्रेह कारे करता फिर निश्चित समय पर खेलने जाता रात को खाना खाने के पश्चात अपने पिता जी के साथ सैर को जाता और अपने परिवार में बैट कर सभी के साथ साथ प्रभू का नाम लेता और सोने चल उसके अडोस पडोस वाले लोग अपने बच्चों को परदीप का उदाहरण देते और उन्हें उस जैसा बनने को कहते वो जहां भी जाता सभी उसे प्यार करते और सुंदर वस्तुए लाकर देते जब परदीप छटी कच्छा में पहुंचा तो उसकी कच्छा में कुछ नए विद्यार्थी दाखिर हुए उनके नाम गौरो और सौरप थे यह दोनों अमीर माबाप की बिगडी हुई संतान थे बात बात पर जगडा मोर लेना गाली गलाउच पर उतराना दूसरों को नीचा दिखाना इसकूल से भाग कर फिलमें देखना छुप छुपा कर विद्यार्थीयों की कापियों से नकल मार कर काम करना बड़ों के सामने उचा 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 बोलना और मरमानी करना उनका सभाव बन चुका था इसकूल में दाखिल होते ही उन्होंने परदीप को अपने साथ मिलाना चाहा कभी उसे बाजार में ले जाते और वहां किसी परदीप को सीधे रास्ते पर लाना चाहते थे परदीप के पिता जी को एक तरकीब सुझी एक दिन बाजार से वे बहुत से आम लाए सभी आम बहुत अच्छे थे परदन उन आमों में एक आम गला सड़ा था पिता ने परदीप को सभी आम एक टुकरी में इकठे रखने के लिए कहा परदीप ने देखा कि सभी आम तो तीन दिन पस्चात पिता ने परदीप से फलों का टोकरा लाने को कहा परदीप यह देखकर हैरान रह गया कि आज तो बाकी फल भी गलने लग पड़े हैं उसने पिता जी से कहा पिता जी यदि एक गंदे आम को अलग कर देते तो आज सारे आम तो खराब ना होते परदीप की बात सुनकर पिता ने समझाना आरम किया देखो वेटा एक गले सड़े आम ने बाकी के सही आमों को भी खराब कर दिया इसी तरह बुरा साथ हमें बुराई के रास्ते पर धकेल देता है बुरे लोगों की संगती हमें बुरा बना देती है जबकि अच्छे लोगो की संगती हमें नेक बनाती है अब फैसरा हमने करना है कि हमने नेक लोगों की संगती करनी है या बुरे लोगों की अच्छे लोगों की संगती में खुब पढ़ लिखकर जीवन में आगे बढ़ते जाओगे और अच्छी आदतों के कारण सभी से प्रेम पाओगे प्रेम औ हमदर्दी मधुर बाड़ी और नम्बरता कुछ ऐसे ही गुण हैं जो केवल नेक साथियों की संगती से ही मिल सकते हैं जयो जयो पिताजी समझा रहे थे परदीप को अपने आप पर लज्जा रही थी उसे एहसास हो रहा था कि गलत साथियों की संगती के कारण ही वह सबकी न पूरी आदते भर दी हैं अब आप मुझे छमा करें आगे से मैं ऐसे लोगों से दूर ही रहूंगा जो गलत रास्ते पर चलते हैं पिताजी ने परदीप की पीठ थप थपाई और उसे बहुत प्यार दिया अब परदीप फिर एक अच्छा बालक बन गया और सभी उसकी प कुसंग तारे कुसंग डुभोए महापुर्शों प्यार से कहिए धन्नकार जी